आजमगर जनपत के जियनपूर कोतवाली जेतर के अजमत गड़ मार्ग पर कब्रिस्तान उवा विद्याले के पास देशी सराथ की दुकान खोले जाने पर आक्रोशित अस्थानिये लोगों ने सडक जाम कर विरूद जाताया है और हंगामा भी किये हैं मौके पर पहुंची पुलिश ने किसी तरह समझाब जाकर जाम को शमाप कराया सरकार की मंसक की अनुरूपो नियाले की आदिसा अनुसार सराथ दुकान को मुख्य मार्ग से हटा कर चियनपूर अजमत कर मार्ग पर रस्थापित किया गया जिसका नगरवासियों द्वारा सडक चाम कर विरूद पर दोसन किया गया बिदित होफर सासन द्वारा ने रस्थित किया गया था कि मुख्य मार्ग से पांसो मीटर दूर सराथ की दुकानों को हटाए जाए वा पास में कोई भी द्याले मंदिर मस्जित न гол इस्थित हो क्यntको देशिस अराभ की दुकान के पास में सिउबाल का इंटर कालेज वा संराइस इंटर कालेज इस्थित है तथा 50 मिटर दूरी परी कब्रिस्तान भी है जिसका नगरवासियों द्वारा बिरूद किया गया बिरूद करने वाले पुरुसों मैलाओं का कहना है कि पास में देशी सराब की दुकान इस्तित होने से हमारे बच्चों का महाल खराब हो गया है यहां पर रोजाना भगल मचेगी जिससे हमारे बच्चों पर कुपरभाव पड़ेगा इसको लेकर लोगों ने स्वाग जाम कर दिया जिससे घंटों मार्ग और द्रह जाम के सुटना मिलने के बाद मौके पर पहुंची जियनपूर कोतवाली ने लोगों को समझाब जाकर जाम को समाप्त करया और देशी सराब की दुकान में ताल लगवा दिया अलते मेरा को अचै आप चक्का जाम किया क्या कारण शाइए अब होड़ेटि हैं इसलिये चक्का जाम किया है चाहती है हम यहीं चाहता क्या मारे गार नहीं बिक आई कर्षार रेक्षाब शंभालव हिसी सग्योंने थोवाह दो आ हकению कार भेसे टाए नहीं start क्यों को बेसा बाई बाउनकों तो प्रेश कि एंवालेिक्ट काविश ह मेंद तो कि мच्वैभ दिशंग लेघेन над याल प्राण कि धह रहा है ये का प्रिवीजा ये उन्वाजा